Hello friends, welcome to my YouTube channel, आज शुरू करेंगे exercise 8.3 से question number 10 The population of a place increased to 54,000 in 2003 2003 के अंदर population increase होकर 54,000 हो गई At a rate of 5% per annum और जो population बढ़ी ही है वो 5% per annum के हिसाब से बढ़ी है आपको निकालना है, find the population in 2001 तो 2001 के अंदर population कितनी थी Second, what would be its population in 2005 और 2005 में population कितनी हो जाएगी अब देखे question पर दियान दीजिए कि 2003 के अंदर बढ़ने के बाद 54,000 हो गई यानि जो चीज बढ़ने के बाद होती है न वो आपका amount होती है और यहाँ पर 2001 में कितनी थी 2001 से increase होकर ही तो 2003 के अंदर बनी है यानि जो population 2001 में होगी वो आपका principle मान लेंगे और इसको मान लेंगे हम amount और rate यहाँ पर दिया हुआ है 5% और time निकाल लेंगे कि 2001 से लेके 2003 का जो time है वो 2 साल का हो गया तो पहले हम first part निकालेंगे कि 2001 में population कितनी थी चलि कोशन की शुरुआत करते हैं देखे आपको given है कि 2003 के अंदर जो population बढ़ने के बाद हुई है वो 54,000 हो गई है इसको हम amount मान लेते हैं हमें 2001 की population बतानी है तो यह हो जायेगा हमारा principle rate दिया हुआ है 5% और time यहां हो जायेगा 2 साल क्योंकि 2 साल का gap ही तो है 2001 और 2003 में 2 साल का gap है चलिए question की शुरुआत करते हैं according to question हमें दे रखा है हमें amount दे रखा है यानि principle plus rate upon 100 और यह time is equal to amount होता है amount हमें यहां दे रखी है principle निकालना है तो value put करते हैं यह principle 1 plus 5% rate दिया हुआ है और time हमारा 2 साल हो गया और amount यहां पे है 54,000 अब इसे solve करें तो यह bracket कट गया यहां पे 5 ones आ और यह 5 20 जार तो अंदर अंदर आ गया 21 जा 20 और इसमें 1 plus किया तो आ गया 21 upon में 20 और क्योंकि यह दो बार है तो यह दो बार लिखा जाएगा 21 upon 20 यह सारा बराबर 54,000 के बराबर है अब हमें निकालना है principle तो principle को छोड़ देंगे बिल्कुल अकेला और बाकी की यह जो चीज़ें हैं यह 54 के पास चली जाएंगी अब equation का rule यह होता है कि जो चीज़ उपर होती है वो दूसरी तरफ जाकी नीचे आ जाती है तो 21,21 नीचे आ जाएंगे और यह जो दो 20 हैं यह उपर चले जाएंगे multiply में बस अब इसे solve करते हैं इसे जब solve करेंगे तो यह जो 21 है और 54 है यह दोनों के दोनों 3 से divide हो रहे हैं 21 को 3 से divide करेंगे तो 7 आएगा और 54 3 से divide होके 18 आ जाता है और यहाँ पर 1000 भी है तो इस पूरा कटके 18,000 आ गया इसी तरह से यह वाला 21 3 से divide हो जाएगा यह 7 आ गया और 18,000 3 से divide होकर 6,000 आ गया अब 7 से कुछ उपर कटने रहा तो आपके पास values बचियें उपर 6000 इन्टू में 20 इन्टू में 20 और नीचे है 7 इन्टू 7 इनका जब solve करेंगे तो उपर उपर आ जाएगा 1, 2, 3, 4, 5 5 तो 0 आ जाएगे तो 1, 2, 3, 4, 5 और 6 तूस आ 12, 12 तूस आ 24 यह आ गया 24 और नीचे 7, 7, 0, 49 और इसको डिवाइड करते ही 49 से आपका अंसर आ जाएगा जब इससे आप 49 से डिवाइड करेंगे तो यह value आएगी 4, 8 9, 7, 9 और पॉइंट में अंसर आएगा 0, 5 अब यह आपकी जो population है न यह 2001 में थी इतनी थी यानि 48,000 थी और बढ़ने के बाद दो साल में 54,000 हो गई थी अब यह आंसर आ रहा है पॉइंट में अब पॉइंट में तो कभी population होती नहीं है यह half है तो आदा तो बच्चा पैदा होता नहीं है इसे हम एक प्रॉक्स कर लेते हैं तो 4, 8, 9 यह 79 and half है ना इसे पूरा-पूरा 80 माल लेते हैं यह एप्रॉक्स में अंसर आ गया एप्रॉक्स मतलब इतना लगभग तो फर्स्ट पार्ट का अंसर यह है तो देर्फोर फर्स्ट का अंसर आप ऐसे लिखेंगे देर्फोर population in 2001 is equal to 48,980 इतनी थी 2001 में बढ़के दो साल में वो 54,000 हो गई यह फर्स्ट पार्ट है अभी आपको यह भी निकालना है कि 2005 के अंदर यह population कितनी हो जाएगी अब सवाल उल्टा चलेगा देखिए हमें आगे का बताना है न और at present हमें पता है तो इस केस में जो principal हो जाएगा वो हो जाएगा 54,000 क्योंकि 2003 में हमें पता है कि population 54,000 है और जो rate है वो 5% ही रहेगा और time यहाँ पे भी time जो होगा वो 2 साल का हो जाएगा 2 years क्योंकि 2003 से 2005 की बाद चल रही है बीच में 2 साल का gap है तो time 2 साल हो जाएगा तो 2 साल बाद यह जो principal है यह कितना amount बन जाएगा तो हमें amount निकालना है अब simple तो amount निकालते हैं इसमें से amount हो जाएगा principal 1 प्लास rate अपॉन में 100 और यहाँ पे time अब इनके अंदर इनकी values पुट करते है तो principal हो जाएगा 54,000 क्योंकि यह 54,000 बढ़के कुछ बनेगा 1 प्लस rate 5 परसेंट ही है और time 2 साल के लिए bracket solve करें तो 5 वन्जा और यह 20 पे कट गया next step में यह 54,000 और यहाँ bracket के अंदर 20 वन्जा 20 और प्लस में यह वाला 1 तो यह हो गया 21 नीचे 20 और यह दो बार है तो इसे दो बार लेंगे 21 upon 20 इस तरह से solve करते हैं इसको यह 10 इससे 10 से कट गया यह वाला 0 इस 0 से कट गया यह वाला 2 540 को डिवाइड कर देगा तो यह 270 आ जाएगा यहाँ पर 272 से डिवाइड हो जाएगा तो यह भी कट गया यह 135 आ जाएगा अब values जो बची हैं यह है 135 into 21 और into 21 इनका product करेंगे तो product आ गया 59535 तो यह जो population है यह 2005 के अंदर हो जाएगी तो आपका second answer है therefore population in 2005 would be इतना हो 59535 question खतम तो यह अपने आप में थोड़ा सा special question था यह बिल्कूल अलग सा question था इसमें 54,2003 की population दे रखी थी आपको पीछे की बतानी थी जब पीछे की चीज बतानी है यानि कि आपको principle बताना है तो यहाँ पे इसलिए आपने principle निकाला अब यहाँ पे 2005 की बतानी है तो यह जो 2003 की यह principle हो जायागा और जो बढ़ने के बाद आएगी यह 59,000 यह आपका माउंट हो जायागा तो यह 2005 की population होगी तो इस वीडियो बस इतना ही next questions के लिए मिलता है